हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी एट ऑफ फरवरी का फर्स्ट एडिटोरियल। आज के एडिटोरियल में ये कुछ नए वर्ड्स आपको मिलेंगे: thwart, abstention, set store on, cripple, excise, intrusive और एम्बिवेलेंस। सबसे पहला शब्द आपको दे रखा है थ्वार्ट। थ्वार्ट वर्ब है, इसका मतलब है हिंडर, रुकावट डालना, या फिर आप इसे कहेंगे फोइल, असफल कर देना, ठीक है, या फिर आप इसे कह सकते हैं प्रिवेंट, रोकना। फिर किसी को कोई काम करने से आप रोकते हैं, किसी की योजनाओं को अगर आप विफल कर देते हैं तो उसे कहा जाता है क्या? थ्वार्ट। दूसरा है एब्सटेंशन। इसका पार्ट ऑफ स्पीच तो आप निकाल ही सकते हैं कि टी आई ओ एन दे रखा है लास्ट में। जिन वर्ड्स के एंड में टी आई ओ एन होता है उसे आप कह सकते हैं नाउन, तो ये नाउन कह दीजिए। इसका मतलब है नॉन वोटिंग। भी जब कोई मामला तय करना हो, किसी का पक्ष लेना हो, तो उसके लिए वोटिंग की जाती है। उस वोटिंग में जगह मतलब आप किसी भी तरफ नहीं है, है ना। तो सिटिंग ऑन फेंस एक ईडियम होती है, सिट ऑन फेंस, तो सिटिंग ऑन फेंस कर दीजिए। तटस्थता की स्थिति में होना, ठीक है, यूं कह सकते हैं। इसके बाद है सेट स्टोर ऑन, ये एक फ्रेज है। सेट स्टोर ऑन से मतलब होता है, आप कह सकते हो आ, ये विश्वास करना कि कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है, to believe, to believe that something is important, ये विश्वास करना कि कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्रिपल है। क्रिपल एक वर्ब के रूप में लेंगे, इसका मतलब होगा एनफीबल कह दीजिए, कमज़ोर कर देना, वीकन कह दीजिए, या फिर आप इसे कहिए डीबिलिटेट, कमज़ोर कर देने को क्या कहा जाता है? क्रिपल। एक्साइज है, ये एक वर्ब के रूप में लिया गया है। एक्साइज वैसे तो टैक्स को बोलते हैं, ठीक है, किसी पर टैक्स लगाया जाता है, एक्साइज ड्यूटी होती है, पता है आपको। एक्साइज वैसे अगर वर्ब के रूप में लेंगे तो इसका मतलब होगा रिमूव, हटाना। आप इसे एक्सटर्पेट भी कह सकते हो। हटाने के सेंस में एक्साइज का प्रयोग किया गया है। इंट्रूसिव है वो एडजेक्टिव है, इसका मतलब है इंटरफेरिंग, मीन्स हस्तक्षेप करने वाला, डिस्टर्बिंग, परेशान करने वाला। फिर है एम्बिवेलेंस। एम्बिवेलेंस एक नाउन है, A E N C E R I, E N C E या ए एन सी ई अगर सफिक्स हो, लास्ट में ये वर्ड्स दिए हुए हों तो उसे आप नाउन कह सकते हैं। एम्बिवेलेंस का मतलब है इनडिसीजन, अनिर्णायक जो स्थिति होती है, आप डिसीजन किसी तरफ भी नहीं देते हैं, अनिश्चितता की जो स्थिति है उसको बोलते हैं। तो अनसर्टेनिटी भी इसका सिनोनिम होगा, ये अनसर्टेनिटी।
अनसर्टेनिटी, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अब देखिए आज का एडिटोरियल है अ testing vote, इसकी हम बात करेंगे। और इस एडिटोरियल से पहले, अ, स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि आप एप्लीकेशन Ashish Classes download करके रखें। ये एप्लीकेशन आपको मिलेगा, इसको आप डाउनलोड कर लें। यहाँ पर प्ले स्टोर पे आपको अवेलेबल है ये एप्लीकेशन, सीधा आप लिंक के थ्रू भी जा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। वहाँ पर आपको इसमें बहुत सारे पेड कोर्सेज मिलेंगे, जिसमें बैच नंबर 106 अब लॉन्च कर दिया गया है, जो अब इस वेंसडे को स्टार्ट होने वाला है। यहाँ पे आपको दो सेशंस मिलते हैं पर डे, एक एडिटोरियल वाला सेशन जो आपको यूट्यूब पर शाम को 5 बजे आप देखते हैं, वही सेशन एप्लीकेशन पर स्टूडेंट्स को मिल जाता है सुबह 8-9 बजे के करीब, उसका पीडीएफ अवेलेबल होता है। दूसरा सेशन होता है वो क्विज सेशन, वो लेट नाइट मिलेगा आपको, उसमें 15 क्वेश्चंस कॉमन एरर्स के, पैराजम्बल के, क्लोज टेस्ट के, सिनोनिम्स एंटोनिम्स के, ये क्वेश्चंस कुछ डिस्कस किए जाते हैं, तो आपकी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। ग्रामर का कोर्स है, ट्रांसलेशन का बैच है, कॉमन एरर का प्रैक्टिस बैच है, या आगे कोई भी बैच आएगा वो इसी एप्लीकेशन पर अपडेट होगा, तो इसको आप डाउनलोड करके कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं। आज के एडिटोरियल की बात करें तो अ testing vote editorial है। टेस्टिंग का मतलब यहाँ पे है मुश्किल, ठीक है, वोट बताइए आपको, तो एक मुश्किल वोटिंग है ये। अ, अगर यूएन के अंदर वोटिंग करनी है कि भाई ये देश रूस और यूक्रेन के बीच जो लड़ाई चल रही है फिलहाल, रशिया ने अटैक जो कर दिया है यूक्रेन पर, इसके संबंध, संबंध में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में वोटिंग हुई और भारत ने उसमें तटस्थता की स्थिति अपनाई है। मीन्स भारत ने किसी का भी साथ नहीं दिया, ना ये कहा कि हम यू-, अ, रशिया के साथ है, ना ये कहा कि हम यूक्रेन का विरोध कर रहे हैं। दोनों ही तरफ इन्होंने, भारत ने इन डिसीजन की स्थिति में रहा है, तो ये भारत के लिए एक मुश्किल वोटिंग है, इसको लेकर एडिटोरियल लिखा गया है। तो टेस्टिंग का मतलब नोट कर लीजिएगा, डिफिकल्ट। टेस्टिंग का मतलब क्या है? डिफिकल्ट। अब देखिए थ्वार्टेड, थ्वार्ट का मतलब रोकना होता है, थ्वार्ट का मतलब किसी चीज को असफल करना होता है। तो थ्वार्टेड यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, ये हो गया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। तो यूएनएससी में, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में थ्वार्ट किया गया। इन their resolution, resolution प्रस्ताव को बोलेंगे, रेजोल्यूशन वैसे दृढ़ संकल्प को भी कहा जाता है। तो थ्वार्टेड, यहाँ तो थ्वार्ट हुआ किस, कहाँ पे, यूएनएससी में, किस चीज में, अपने रेजोल्यूशन में। टू कंडेम, रेजोल्यूशन किसका, क्रिटिसाइज करने का, कंडेम का मतलब क्रिटिसाइज करना, आलोचना करना, किसकी, रशियन अग्रेशन, जो रशिया ने आक्रमण कर दिया है, रशिया ने हमला कर दिया है, वैसे अग्रेशन आक्रामकता होता है, यहाँ पे असोल्ट से मतलब है, अटैक से मतलब है, किस पर, यूक्रेन पर। तो इसको क्रिटिसाइज करने के लिए इनको एक प्रस्ताव लेकर आना था, उस प्रस्ताव का यहाँ पे क्या कर दिया गया, उस प्रस्ताव के बीच में रुकावट डाल दी गई। तो ऐसे में the US and European allies, जो, अ, अमेरिका है और यूरोपियन जो मित्र राष्ट्र हैं, इनकी अब योजना है, अब ये प्लान कर रहे हैं किस चीज़ का, टू इंश्योर, ये सुनिश्चित करने का, क्या, अ सेंसर, सेंसर का मतलब होता है निंदा, सेंसर का मतलब क्रिटिसाइज होता है, क्रिटिसिज्म कह दीजिए, या इसे आप कास्टिगेट कह सकते हो, या फिर इसे आप चेस्टाइज कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे यूएस ने एक सुनिश्चित किया है किस चीज़ का, कि निंदा यहाँ पे की जाए, निंदा प्रस्ताव लाया जाए, किसका, मॉस्को के एक्शंस का। मॉस्को रशिया की राजधानी है, तो रशिया की बात है, रशिया के जो कार्रवाई चल रही है at the UN general assembly. और ये निंदा प्रस्ताव कहाँ पर लेकर जाए, आया जाए, यूनाइटेड नेशंस आम जो सभा है जी, जनरल असेंबली, वहां पर, वेयर जहां पे ये स्थान के लिए आ रहा है, दे ऑलरेडी है, दे यहाँ पे इनके लिए आ रहा है, जहां पर ये पहले से ही सपोर्ट इनको हासिल है, किसका, 80 देशों से अधिक देशों का सपोर्ट हासिल है। फिर समझिएगा, थ्वार्टेड ये हो गया पास्ट पार्टिसिपल कि यूएस और यूरोपियन अलाइज इनके मार्ग में बाधा पहुंचाई गई यूएनएससी में, किस चीज में कि निंदा प्रस्ताव लाना चाहते थे, किसके खिलाफ, रशियन अग्रेशन के खिलाफ, जो रशियन अग्रेशन है, रशियन असोल्ट जो किया गया है यूक्रेन में, उसके खिलाफ। अब इनकी योजना ये है कि एक निंदा प्रस्ताव लाया जाए यूएनजीए के अंदर, जनरल असेंबली में। यहाँ तो ठीक है इनको, अ, सामना करना पड़ा कुछ रुकावटों का, यहाँ पर लाया जाए, इस स्थान पर इनको 80 से अधिक देशों का सपोर्ट हासिल है, ठीक है, ये कहना चाह रहा है। अब यहाँ पे एक वर्ड तो काम का ये हुआ, ठीक, दूसरा अग्रेशन, अग्रेशन वैसे आक्रामकता है, यहाँ पे असोल्ट आप कहिएगा इसको। तीसरा कंडेम, ये ध्यान रखिए। फोर्थ वर्ड सेंसर, ये ध्यान रखिए। एक आप काम की बात समझिए इसमें, C E N S U R E और C E N S O R, ये दो चीजें, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। ये जो होता है ये निंदा करनी होती है, क्रिटिसाइज होता है, और ये जो चीज है इसको बोलेंगे आप बॉर्डलराइज, बॉर्डलराइज कह दीजिए, या आप इसे एडिट कह दीजिए, ठीक है, या फिर आप इसे डिलीट कह दीजिए। इसे पढ़ा जाता है सेंसर, ये है सेंसर, इसमें से ये वाला आएगा, इसमें से सलजम वाला आएगा, सेंसर, सेंसर, ठीक है। ये परिशोधन करना, काट छांट करना, आपने सेंसर बोर्ड सुना होगा तो उसके हिसाब से इसका नाम है, और ये क्रिटिसाइज करना है। सब्जेक्ट वर्ब की बात करें तो ये सब्जेक्ट है, प्लेन वर्ब है, दे सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब have है, ठीक है। आगे आ जाइए, the Russian veto, Russian veto, तो रशिया में जो, अ, वीटो है, वीटो का मतलब समझते ही हो, वीटो पावर जो हासिल है, तो रशिया का जो वीटो पावर है किसका, इस प्रस्ताव को लाने का, ठीक है। वॉज अ प्रीडिटरमिन्ड, ये होता है डेस्टाइंड, मतलब जो पहले से फिक्स है, डेस्टाइंड है या सेट है, ठीक है, पहले से ही फिक्स है, प्री डिसाइडेड है। तो रशियन वीटो जो है रेजोल्यूशन 8979 का, ये एक प्रीडिटरमिन्ड आउटकम था। ये क्या था? ये एक पहले से निर्धारित एक आउटकम था, एक क्या कह सकते हो निर्णय था, है ना। ये पहले से डिसाइड एक रिजल्ट था, आउटकम का मतलब रिजल्ट। तो ये यहाँ पे नाउन होगा और ये यहाँ पे एडजेक्टिव होगा, ठीक है। ये एडजेक्ट नाउन है और ये एडजेक्टिव है। As a permanent UNSC member, अब चूंकि पांच, अ, सदस्य स्थायी हैं यूएनएससी के अंदर, जिनमें से एक रशिया है, एक फ्रांस है, एक चाइना है, एक यूके है और एक यूएस है। पांच मेंबर्स हैं, इनको पी फाइव नेशंस कहा जाता है। तो ये कह रहा है कि एक परमानेंट यूएनएससी मेंबर के रूप में रशिया ने वीटो का इस्तेमाल किया। वीटो यहाँ पे वर्ब के रूप में है, रशिया ने अपनी शक्ति का प्रयोग किया। यूएनएससी रेजोल्यूशंस, इन प्रस्तावों का प्रयोग किया अर्लियर पहले, दैट यहाँ पे इन रेजोल्यूशंस के लिए आ रहा है, रिलेटिव प्रोनाउन है। वो प्रस्ताव जो कि क्रिटिकल थे, जो महत्वपूर्ण थे, किसके लिए? Of its decision to send troops, decision के लिए। डिसीजन किसका? सेंड ट्रुप्स की सेना भेजी जाए इनटू जॉर्जिया, सेना भेजी इन्होंने इन प्रस्तावों के कारण ही 2008 में जॉर्जिया के अंदर और 2014 के अंदर क्रीमिया में, ठीक है। And could hardly have done otherwise, और अगर ये इन प्रस्तावों का प्रयोग नहीं करती तो रशिया, तो फिर ये ऐसा नहीं कर सकती थी। अदरवाइज मतलब अन्यथा, तो ऐसा नहीं कर सकती थी। फिर समझिए, रशियन वीटो सब्जेक्ट है, वॉज वर्ब है, इसके बाद रशिया सब्जेक्ट है, हैज वीटोड वर्ब है, दैट रिलेटिव प्रोनाउन रेजोल्यूशंस के लिए है, इसकी वर्ब वर है, ठीक है। क्रिटिकल का मतलब इंपॉर्टेंट है, प्रीडिटरमिन्ड का मतलब डेस्टाइंड या सेट है जो पहले से डिसाइडेड है, है ना, पहले से फिक्स्ड है। आउटकम का मतलब रिजल्ट है। तो रशियन वीटो ने, रशियन वीटो जो है किसका, ये जो प्रस्ताव का नाम है 8979 इसका, ये एक पहले से तय रिजल्ट था। एक परमानेंट मेंबर के रूप में, यूएनएससी मेंबर के रूप में रशिया ने वीटो का इस्तेमाल किया, मतलब यूएनएस रेजोल्यूशंस का इस्तेमाल किया। पहले भी, अर्लियर है वो टाइम में पहले के लिए आता है, और अर्लियर का ऑपोजिट जो होता है वो होता है लेटर। तो इसने तय किया है ना, इनके इसने यूज किया इनको, वो ये रेजोल्यूशंस थे जो कि क्रिटिकल थे इसके डिसीजन के लिए, ठीक है। मतलब ये जो डिसीजंस, अ, रेजोल्यूशंस लिए हैं ये महत्वपूर्ण थे इसके डिसीजन के लिए। डिसीजन क्या था रशिया का? ट्रुप्स भेजने का, सोल्जर्स को भेजने का, सेना को भेजने का, कहाँ पर? इस जगह पे 2008 में, यहाँ पर 2014 में। और मतलब मुश्किल से ही ऐसा ये कर पाया, अन्यथा मतलब मुश्किल से ही कर पाता ये, मतलब अगर इन प्रस्तावों का उपयोग नहीं करता रशिया तो ये सेना वहां पे नहीं भेज पाता, ठीक है। What was perhaps more disappointing, what की वह वॉज है, तो क्या वो चीज़ है जो शायद और भी डिसअपॉइंटिंग थी फॉर द वेस्टर्न कोलिशन, किसके लिए? पश्चिमी गुट के लिए। कोलिशन का मतलब ग्रुप है, गुट है।
कोलिशन से मतलब है ग्रुप। <coughs> तो वॉट की वर्ब वॉज है और वॉट के साथ में वॉट से लेकर यहाँ तक का जो क्लॉज है, ये जो उपवाक्य है, इस पूरे की वर्ब वॉज है, ठीक है। तो शायद कौन सी चीज और अधिक निराशाजनक थी वेस्टर्न कोलिशन के लिए, वो ये थी कि इट वॉज अनेबल, इट यहाँ पे वेस्टर्न कोलिशन के लिए प्रोनाउन आ रहा है कि ये असमर्थ था to move India from its consistent position of abstention. Abstention हमने पढ़ा नॉन वोटिंग की स्थिति, सिटिंग ऑन द फेंस की स्थिति, तटस्थता की स्थिति, कि ना फेवर में और ना ही किसी के ऑपोजिशन में, ठीक है। तो इससे भी अधिक निराशाजनक बात यहाँ पे वेस्टर्न कोलिशन के लिए थी कि वेस्टर्न कोलिशन यहाँ पे असमर्थ था कि भारत को वो हिला सके, भारत को वो मूव कर सके। किससे? भारत ने जो लगातार, कंसिस्टेंट का मतलब है लगातार, कंटिन्यूअस, भारत ने लगातार जो तटस्थता की स्थिति अपनाई है, भारत ने नॉन वोटिंग की जो स्थिति अपनाई है, इससे भारत को वो मूव नहीं करा सका। भारत को मना कर ऐसा नहीं कि भाई यूक्रेन के मतलब रशिया के विरोध में आप वोट दो, ऐसा भारत को नहीं मना, मनाया जा सका वेस्टर्न कोलिशन के द्वारा। फिर देखिए, China shifted from its support for Russia. China shifted, China यहां पे शिफ्ट हुआ, मतलब चाइना ने अपनी स्थिति को बदला। क्या बदली? अपने जो सपोर्ट इसने बना के रखा था रशिया के लिए, उससे इसने अपनी स्थिति को बदल लिया, ठीक है। पहले चाइना ने कहा था कि हम रशिया का सपोर्ट करेंगे, अब चाइना ने अपनी स्थिति को बदल लिया और पहले सपोर्ट कर रहा था प्रीवियस वोट में, अब जाके एब्सटेंशन की स्थिति, अब कहा कि तटस्थ है, ना यूक्रेन का हम विरोध करेंगे और ना ही यहाँ पे रशिया को सपोर्ट करेंगे, ना रशिया को सपोर्ट करेंगे ना यूक्रेन को सपोर्ट करेंगे, ये एब्सटेंशन की स्थिति अपनाई। किसके बाद? जब यूएस और अल्बेनिया, इन्होंने, ये दो पेन होल्डर्स हैं, पेन होल्डर्स जिनके सिग्नेचर चलते हैं, ठीक है। अब द रेजोल्यूशन जो प्रस्ताव लेकर आना था, इनमें इन दोनों ने यहाँ पे साइन कर दिए थे। अग्रीड, अब ये दोनों जो देश हैं ये सहमत हो गए थे किस बात पर? Drop the reference to chapter 7, कि पहले उन्होंने कहा था कि हम चैप्टर 7 का यूज करेंगे। रेफरेंस का मतलब एक प्रकार से इनका उन्होंने जिक्र किया था इस बात का, यहाँ पे एक संकेत दिया था। चैप्टर 7 में क्या है, यहाँ पे अधिकार मिल जाता है, ऑथराइजेशन मिल जाता है किसका, use of force against Russian troops, कि अगर चैप्टर 7 लागू हो गया तो फिर ये देश जो हैं वो रशिया के खिलाफ सेना का प्रयोग कर सकते हैं, बल का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन चैप्टर 7 के लिए उन्होंने मना कर दिया, इन्होंने ड्रॉप कर दिया ये प्लान, तो फिर चाइना ने भी अपना जो सपोर्ट वाला एक चीज़ थी उसको शिफ्ट करके नॉन ये एब्सटेंशन की स्थिति को अपनाया। तो चाइना की वर्ब है वो शिफ्टेड है, टू पेन होल्डर्स इसकी वर्ब है वो अग्रीड है, ठीक है। द कोलिशन अगेंस्ट रशिया, ये जो गुट है किसके खिलाफ, रशिया के खिलाफ, इज मेकिंग, ये जो गुट है is making a political statement at the UN, वो यूएन में एक राजनीतिक स्टेटमेंट दे रहा है, ठीक है। But not setting much store on, set much store on, इसका मतलब है ये विश्वास करना कि ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये अधिक यहाँ पे ग्लोबल बॉडी का मतलब वैश्विक जो निकाय है, वैश्विक जो संस्था है, यूएनएससी की बात है, उसकी इफेक्टिवनेस को स्वीकार नहीं कर रहा है।
ये जो कोलिशन है यूएस और वेस्टर्न यूरोपियन अलाइज वाला, ये रशिया के खिलाफ पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो दे रहा है यूएन के अंदर, राजनीतिक बयानबाजी चल रही है, लेकिन ये यहाँ पे ग्लोबल बॉडी की जो इफेक्टिवनेस है, इस वैश्विक पूरी जो एक बॉडी है उसकी जो प्रभावशीलता है उस पर विश्वास नहीं कर रहा है, उसको इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा है, यूँ कह सकते हो, ठीक है। तो कोलिशन की वर्ब है वही है और कोलिशन की वर्ब ही यहाँ पे सेटिंग है। <clears throat> इंस्टीड, इसकी बजाय the US and the EU have adopted unilateral sanctions. यहाँ पे यूनिलैटरल का मतलब है एक पक्षीय। अगर आप दो पक्षीय की बात करेंगे तो बाइलेटरल आएगा, अगर आप इससे अधिक बात करेंगे तो मल्टीलेटरल आएगा, बहुपक्षीय हो जाएगा। तो इसकी बजाय अब इंस्टीड में हालांकि ऑफ लगता है, लेकिन वो ओ एफ तब लगाइए जब उसका ऑब्जेक्ट उसमें दे रखा हो। जब उसका ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है तो ओ एफ नहीं लगेगा। यहाँ पे तो पूरा क्लोज स्टार्ट हो रहा है। इसकी बजाय यूएस और ईयू जो है, यूरोपियन यूनियन और यू, यूएस जो है, इन्होंने क्या किया, अपनाया। अडॉप्ट मतलब अपनाना। एक होता है, एक तो देखिए अडॉप्ट होता है, इसका मतलब तो होता है अपनाना। एक होता है ये अडेप्ट, इसका मतलब होता है अनुकूल बनाना। और एक होता है ए डी ई पी टी, इसका मतलब होता है एक्सपर्ट। ये जो A D E P T है इसका मतलब एक्सपर्ट है, A D O P T है इसका मतलब अपनाना है, A D A P T है इसका मतलब अनुकूल बनाना है, ठीक है। तो इसकी बजाय यूएस और ईयू जो हैं इन्होंने यूनिलैटरल सैंक्शंस, सैंक्शंस का मतलब प्रतिबंध होता है, सैंक्शंस से मतलब है प्रतिबंध। आप इसके लिए बैन कह सकते हो या इसके लिए एम्बार्गो कह सकते हो, ठीक है। तो इन्होंने एक पक्षीय प्रतिबंध लगाए which they have, which they hope will cripple Russian president. और ये सैंक्शंस जो हैं इनको आशा है, ये दे किसके लिए आ रहा है, यूएस और ईयू के लिए। इसकी वर्ब ये है कि इनको आशा ऐसी है कि ये जो सैंक्शंस है, ये सैंक्शंस के लिए भी आ गया, ये will cripple, cripple का मतलब कमजोर कर देना, Russian president Vladimir Putin ability, कि रशिया के राष्ट्रपति पुतिन की एबिलिटी को कमजोर कर देंगे। किसकी एबिलिटी है, टू सस्टेन, बनाए रखने वाली, कंटिन्यू करने वाली, अ लॉन्गर असोल्ट की लंबे समय तक आक्रमण करता रहे यूक्रेन पर, इस क्षमता पर, इस क्षमता को कमजोर कर देगा यूक्रेन पर हमला करने की क्षमता पर। और इसने क्या किया, ये क्या एक्साइज द रशियन इकोनॉमी, इसने रशियन अर्थव्यवस्था को अलग कर दिया, रिमूव कर दिया, हटा दिया। एक्साइज वर्ब के रूप में हो तो हटाना होता है, देखा था हमने। किससे, इंटरनेशनल स्विफ्ट ट्रांजैक्शन सिस्टम, ये एक सिस्टम का नाम है, अंतर्राष्ट्रीय, ये स्विफ्ट नाम है, ट्रांजैक्शन लेन देन को बोलते हैं। इस सिस्टम से इसकी इकोनॉमी को हटा दिया। फिर समझिए, इसकी बजाय यूएस और ईयू ने यूनिलैटरल सैंक्शंस, एक पक्षीय, मतलब एक पक्षीय का मतलब है किसी से भी चर्चा नहीं की, खुद से डिसीजन लिया, खुद से लागू कर दिया।
तो ये सैंक्शंस लगाए। अब इन सैंक्शंस के बारे में इनको विश्वास ये है कि ये जो सैंक्शंस है वो रशियन प्रेसिडेंट पुतिन की एबिलिटी को डैमेज कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देगा या फिर, अ, कमज़ोर कर देगा। और एबिलिटी किस बात की कि ये लंबे समय तक यूक्रेन पर हमला कर सकता है, इस चीज़ की एबिलिटी को कमज़ोर कर देगा। और साथ ही इन दोनों ने क्या किया, ये देखो हैव अडॉप्टेड है, हैव यहाँ पे कॉमन रख दिया गया है, यहाँ हैव का यूज़ नहीं किया गया है, लेकिन मान के चलिए हैव है। और इन्होंने एक्साइज कर दिया है रशियन इकोनॉमी को, किससे, इस सिस्टम से। इन एडिशन, इसके अलावा the US, Germany and other countries, other के साथ में नाउन है वो कैसी आती है, प्लूरल, ठीक है। The other होता है तो वो स्पेसिफिक रेफरेंस होता है, वहां पे नाउन कैसी आती है, सिंगुलर भी आ सकती है, प्लूरल भी आ सकती है। और एक अनदर होता है उसके साथ में नाउन आती है सिंगुलर, ये ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त यूएस, जर्मनी और बाकी के देश जो हैं इन्होंने अनाउंस किया क्या, वेपन सप्लाईज की, हथियारों की सप्लाई करेंगे, किसके लिए, यूक्रेन की फोर्सेस के लिए, ठीक है। तो कह रहा है कि इसके अलावा यूएस, जर्मनी और अदर कंट्रीज ने अनाउंस किया वेपन सप्लाईज को यूक्रेन के फोर्सेस के लिए, यूक्रेन की सेना के लिए, ठीक है भाई। हाउएवर, हालांकि in the absence of direct air power assistance, मतलब इसकी अनुपस्थिति में कि ये तो नहीं मिला कि सीधा एयर पावर असिस्टेंस कि हवाई हमले करें तो इसके लिए एयर पावर असिस्टेंस चाहिए था, इसकी बजाय फॉरेन ट्रूप्स, विदेशी सैनिक चाहिए थे इसकी बजाय, तो ये अनुपस्थित रहे, ये दोनों चीज़ नहीं मिली। ना ही तो दूसरे देशों से यूक्रेन को यहाँ पे, अ, सैन्य टुकड़ियों की सहायता मिली और ना ही एयर पावर असिस्टेंस इसको मिला। तो इसके चलते इट इज अनलाइकली, ये असंभव है, इट की वर्ब इज है, अनलाइकली का मतलब इम्पॉसिबल है, that Ukraine will be able, कि यूक्रेन जो है वो समर्थ हो पाएगा to change the balance of power, कि ये जो संतुलन नहीं बना पाएगा, रशिया की सैन्य ताकत यूक्रेन से बहुत ज़्यादा बड़ी है, तो इससे ये बैलेंस नहीं बना पाएगा। In the equation with Russian easily, ठीक है, इन द इक्वेशन, इक्वेशन का समीकरण होता है, तो रशिया के साथ आसानी से ये समीकरण में बैलेंस नहीं बना पाएगा, दोनों की संतुलित नहीं हो पाएगी ये लड़ाई जो है, ठीक है। रशिया बहुत भारी यहाँ पे, अ, नजर आ रहा है यूक्रेन के सामने, ये कहना चाहता है। फिर कह रहे हैं India's abstention from the UNSC resolution, Bharat का जो एब्सटेंशन है, भारत की जो नॉन वोटिंग की स्थिति है, भारत तटस्थता की जो स्थिति है, किससे, यूएनएससी रेजोल्यूशन से, कि यूएनएससी का जो प्रस्ताव है उसमें भारत ने वोट किधर भी नहीं दिया। ये चीज जो है वॉज परहैप्स, मतलब इस प्रस्ताव में भी, टू का मतलब भी है, इंफेटिक होता है, एडवर्ब होता है, है ना, और उस शब्द के बाद लगता है जिस पर आपको स्ट्रेस डालना होता है। तो यूएनएससी रेजोल्यूशन में भी भारत का एब्सटेंशन, भारत ने, अ, ना तो वोट दिया और ना ही यहाँ पे प्रस्ताव पे सिग्नेचर किए, तो ये दोनों चीजें जो है वो परहैप्स से फोरगोन कंक्लूजन। फोरगोन का मतलब क्या हो गया, फोरगोन का मतलब हो गया, आप इसको कह सकते हो <clears throat> पहले का, ठीक है, बिफोर कह दीजिए, बिफोर कह दो, प्रीवियस कह दो, फॉर्मर कह दो, पीछे का, ठीक है। कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है, ये डेरिवेशन कह सकते हो, इन्फेरेंस कह सकते हो कंक्लूजन का। कंक्लूड, कंक्लूजन के लिए इन्फेरेंस का यूज कर सकते हैं, निष्कर्ष, इन्फेरेंस। तो भारत का जो एब्सटेंशन है किससे, यूएनएससी रेजोल्यूशन से, इस रेजोल्यूशन से भी ये एब्सटेंशन संभवतया एक फॉरगोन कंक्लूजन था, ये संभवतया एक ऐसा निष्कर्ष था, मतलब एक फॉरगोन मतलब प्रीवियस, पहले से ऐसा माना गया था, ऐसा एक निष्कर्ष था। Prime minister Narendra Modi decision, इनका जो निर्णय है क्या, टू टेक ए कॉल, मतलब इन्होंने फोन कॉल पे बात करी पुतिन से, किससे पहले, वोट से पहले। तो इस डिसीजन ने इंडिकेट किया, इसकी वर्ब हो गई, दैट कंजंक्शन हो गया कि India would not take any stand, कि भारत कोई भी स्टैंड नहीं लेगा रशिया के खिलाफ। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो डिसीजन है, क्या चीज का डिसीजन, कि पहले इन्होंने बात करी वोट से पहले, पुतिन से पहले इनकी बात हुई, इसने यह संकेत दिया कि भारत जो है स्टैंड नहीं लेगा रशिया के खिलाफ, ठीक। Apart from the India, Bharat के अलावा, अपार्ट फ्रॉम का दो मतलब होते हैं, एक तो होता है एक्सेप्ट फॉर, ये एक प्रेपोजिशन होता है, एक बात तो ध्यान रखिएगा, अपार्ट फ्रॉम जो होता है वो एक प्रेपोजिशन है, एक बात। दूसरी बात इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब देखिए, या तो हो सकता है एक्सेप्ट फॉर के सिवाय, एक होता है इसका मतलब इन एडिशन टू, के अतिरिक्त, इन एडिशन टू। तो भारत के अलावा the India, the India Russia defence and strategic partnership, मतलब ये जो भारत और रशिया की डिफेंस और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, रक्षा और रणनीतिक जो साझेदारी है, इसके अलावा Russia is India's most trusted P five ally, मतलब पी फाइव जो कंट्रीज हैं, पांच जो स्थायी देश हैं, उनमें सबसे ज्यादा ट्रस्ट अगर भारत किसी भी कर सकता है तो रशिया है। व्हेन इट कम्स टू, जब बात आती है, ये व्हेन इट कम्स टू एक फ्रेज है, इसका मतलब जब बात हम इसकी करें, किसकी बात करें, ब्लॉकिंग इंट्रूसिव रेजोल्यूशंस। रेजोल्यूशंस का मतलब प्रस्ताव, इंट्रूसिव का मतलब इंटरफेयर करने वाले, डिस्टर्ब करने वाले, कि जब जब कश्मीर के ऊपर कोई आ, मतलब एक इंटरफेयर करने वाला या डिस्टर्ब करने वाला प्रस्ताव लाया जाता है तो उसको ब्लॉक करने के लिए सबसे पहले ये आगे आता है, रशिया आगे आता है, ठीक है। मोस्ट ट्रस्टेड, ये आपका डिग्री सुपरलेटिव हो गई है, एडजेक्टिव की अलाई यहाँ पे नाउन है, ये इसका एडजेक्टिव है, ठीक है। <clears throat> इन कॉन्ट्रास्ट, इसके विपरीत, Mister Modi only accepted the call from the Ukrainian president. Mister Modi ने वहां तो देखिए वोट से पहले रशिया के प्रेसिडेंट से तो बात इनकी हुई, लेकिन जब यूक्रेन के राष्ट्रपति से बात करनी थी इनको, तो उस समय इन्होंने केवल फोन कब एक्सेप्ट किया इनका, जब वोट हो गया, वोट डलने के बाद इन्होंने फोन कॉल लिया। रेदर देन ऑफरिंग सपोर्ट, और सपोर्ट ऑफर करने की बजाय, रेदर देन का मतलब इसके बजाय, ऐसा होने की बजाय, इसके स्थान पर, तो इनको करना था इनको सपोर्ट, लेकिन सपोर्ट करने की बजाय इन्होंने क्या किया, रिक्वेस्टेड, इन्होंने निवेदन किया कि सहयोग करें for the safe exit of Indian students, भारतीय स्टूडेंट्स के सेफ एग्जिट को असिस्ट करें, ठीक है। भारत के जो विद्यार्थी हैं उनका सेफ एग्जिट हो जाए, आसानी से वो भारत, मतलब भारत पहुँच जाए, उसको आप यहाँ पे असिस्ट करें। इन्होंने यहाँ पे सपोर्ट का कोई ऑफर नहीं किया, मिस्टर मोदी की बात है, तो मिस्टर मोदी की वो एक्सेप्टेड है, ठीक है, और उसके बाद में रिक्वेस्टेड है, ठीक है। आगे देखिए, <coughs> While India's hesitation to take a stand against Russia is understood, अब कह रहा है यद्यपि, वाइल से स्टार्ट करते हैं तो यद्यपि का अर्थ देगा कंजंक्शन है, तो यद्यपि इंडिया का जो हेजिटेशन है, भारत की जो हिचकिचाहट है किस चीज को लेकर, टू टेक अ स्टैंड, कि भारत स्टैंड नहीं ले पा रहा है किसके खिलाफ, रशिया के खिलाफ, तो ये जो हेजिटेशन है इज अंडरस्टूड, ये बिल्कुल समझ में आती है, ठीक है, बिल्कुल सही है, सही है, ठीक है। तो भारत की जो हेजिटेशन है रशिया के आ, मतलब रशिया के खिलाफ स्टैंड लेने वाली जो हेजिटेशन है ये समझ में आती है। फिर भी New Delhi must now consider, अब भारत को ये कंसीडर करना ही पड़ेगा, ये बात सोचनी ही पड़ेगी। कंसीडर मतलब सोचना विचारना, मस्ट है वो ऑब्लिगेशन के लिए आता है, बाध्यता के लिए आता है, अनिवार्यता के लिए आता है। जोर दे रहा लेखक यहाँ पे कि भारत को अब ये सोचना पड़ेगा कि भारत के जो एस्पिरेशंस है, एस्पिरेशन मतलब इच्छाएं, desires, to be a leading power, कि भारत चाहता है कि अग्रणी शक्ति के रूप में उभर कर आए, तो ये जो इच्छाएं हैं कैन बी अचीव्ड, तो क्या ये इच्छाएं अचीव की जा सकती हैं? ये पैसिव हो गया कैन बी अचीव्ड, किसके बगैर, विदाउट हैविंग, ये प्रिपरेशन हो गया तो आईएनजी आ गया। बिना एक क्लियर पोजीशन लिए, बिना स्पष्ट एक पोजीशन लिए, ऑन अ कॉन्फ्लिक्ट, एक संघर्ष की स्थिति पर, दैट थ्रेटन्स, ये संघर्ष कौन सा है, ये वो कॉन्फ्लिक्ट है जो थ्रेटन करता है, डराता है ग्लोबल सिक्योरिटी, मतलब वैश्विक सुरक्षा के प्रति खतरा पैदा करता है। इवन एज, ये दो सिमल्टेनियस एक्शंस डिनोट करने के लिए आता है, वाइल का मीनिंग है, जब दो काम साथ साथ में हो तो उसके लिए इसका प्रयोग करते हैं। जबकि the Modi government focuses solely, solely का मतलब होता है ओनली, जबकि मोदी गवर्नमेंट जो है वो केवल फोकस कर रही है on the wellbeing of Indians, भारतीयों की वेलबींग, कि भारतीय जो स्टूडेंट्स वहां पे है वो सही सलामत यहाँ लौट आए। अमिडस्ट किसके बीच, अमिडस्ट एक प्रिपरेशन है, इसका मतलब इस बीच, किसके बीच, द पेरिल, पेरिल का मतलब होता है रिस्क या डेंजर, खतरे को बोलते हैं रिस्क या डेंजर। तो किस बीच, खतरे के बीच, खतरा कौन सा, कि बाकी के लोग जो हैं वो यहाँ खतरा फेस कर रहे हैं, उस बीच केवल और केवल गवर्नमेंट का फोकस किस पर है, भारतीयों की वेलबींग पर। फिर समझिए, कह रहे यद्यपि भारत हिचकिचा रहा है स्टैंड लेने से रशिया के खिलाफ, ये समझ में आता है कि क्यों कर रहा है ऐसा, फिर भी भारत को ये सोचना पड़ेगा कि क्या इसकी इच्छाएं जो हैं लीडिंग पावर बनने की, क्या उनको पूरा किया जा सकता है बिना एक स्पष्ट स्थिति रखे कि यहाँ पे बिल्कुल स्पष्ट बताता कि रशिया का सपोर्ट करना है, या फिर ये कहता कि भी हम यूक्रेन का यूक्रेन का सपोर्ट करेंगे, कुछ भी हो, ठीक है। एक ऐसे कॉन्फ्लिक्ट पर जहां पे ग्लोबल सिक्योरिटी का खतरा पैदा हो रहा है, थ्रेटन का मतलब एंडेंजर है, ठीक है, ये थ्रेटन जो शब्द है इसका मतलब है एंडेंजर, खतरा पैदा होना।
इवन एज उस स्थिति में भी जब मोदी गवर्नमेंट जो है केवल और केवल फोकस कर रही है भारतीयों की वेलबींग पर, किस बीच, उस खतरे के बीच जो बाकी के द्वारा फेस किया जा रहा है बाई अदर्स, मतलब भारतीयों के अलावा जो भी वहां पे लोग हैं उनकी बात कर रहा है। This will be specially true, ये बात विशेष रूप से सच होगी, वास्तविक होगी, if the Russian military operation, क्या कि जो रशिया का सैन्य अभियान चल रहा है यूक्रेन में, यदि ये लंबा खिंच जाता है, प्रोलोंग का मतलब होता है एक्सटेंड, ठीक है, या फिर होता है मेक लॉन्गर, लंबा चला जाना। तो ये बात स्पेशली ट्रू होगी, जिसकी वह विल भी है, स्पेशली एडवर्ब है, ट्रू सच। यदि रशियन मिलिट्री ऑपरेशन जो है यूक्रेन में, यदि इसको लंबा खींच लिया जाता है, एंड द गवर्नमेंट्स एम्बिवेलेंस, और गवर्नमेंट की जो अनिश्चितता है, गवर्नमेंट की जो अनसर्टेनिटी या इनडिसीजन की स्थिति है, इज रेड, इसको लिया जाता है, इसको ऐसे पढ़ा जाता है कि active support for aggressive transgression, कि यहाँ पे गवर्नमेंट की जो एक अनिश्चितता की स्थिति है इसको इस रूप में लिया जाए कि ये एक सक्रिय सपोर्ट है किस चीज का, अग्रेसिव ट्रांसग्रेशन। ट्रांसग्रेशन मतलब अतिक्रमण होता है, इन्फ्रिंजमेंट होता है, इसको आप कॉन्ट्रावेंशन कह सकते हो या फिर इसे आप क्या कह सकते हो, इन्फ्रिंजमेंट, अतिक्रमण। अतिक्रमण क्या होता है, दूसरों की टेरिटरी में प्रवेश करना इलीगल तरीके से। कि भारत यहाँ पे अग्रेसिव ट्रांसग्रेशन को सपोर्ट कर रहा है, ये ट्रांसग्रेशन कौन कर रहा है, एक अधिक शक्तिशाली कंट्री जो नेबर है वो, और किस पर कर रही है, जो कमज़ोर नेबर है उस पर। रशिया मजबूत है और यूक्रेन इसके तुलना में कमज़ोर राष्ट्र है, उस पर यहाँ हमला किया जा रहा है, तो इसका भारत सपोर्ट कर रही है, ऐसा समझ में आता है। समथिंग, ये कुछ ऐसी चीज़ है कि भारत ने प्रोटेस्ट किया है, भारत ने विरोध किया है इन इट्स ओन नेबरहुड, अपने खुद के नेबरहुड में, कि भारत के खुद के पड़ोस में चाइना भारत पर जब ऐसे कुछ योजना बनाता है अटैक करने की, तो भारत प्रोटेस्ट करता है इस बात का। तो वैसे ही यहाँ पे, यहाँ देखिए कि इस सब, इस चीज़ को, इस एम्बिवेलेंस को ये माना जाएगा कि एक्टिव सपोर्ट है इस अग्रेसिव ट्रांसग्रेशन का, ट्रांसग्रेशन नाउन है, यहाँ पे अग्रेसिव एडजेक्टिव है, किसके द्वारा ये ट्रांसग्रेशन है, एक अधिक पावरफुल नेबर का, किस पर, एक वीकर वन, वीकर यहाँ पे हो गया इसकी तुलना में, ठीक है, रशिया की तुलना में, वन यहाँ पे एक राष्ट्र मान लीजिए, नेबर मान लीजिए, कुछ ऐसी चीज जो भारत ने प्रोटेस्ट किया है, इंडिया की वर्ब हैज प्रोटेस्टेड है अपने खुद के नेबरहुड में, ऑन यहाँ पे इंफेटिक एडजेक्टिव होगा, जोर डालने के लिए ऑन या वेरी, ये इंफेटिक एडजेक्टिव्स होते हैं, कौन कौन से, ऑन, वेरी, ये इंफेटिक एडजेक्टिव्स हैं, ठीक है ना, जोर डालने के लिए इनका यूज किया जाता है। तो ये था आज के सेशन में, अब मुलाकात होगी कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।